नमस्कार साथियों, jeet classes के YouTube online class में आपका स्वागत है। आज हम राजस्थान विधानमंडल के बारे में कुछ पूर्व एग्जाम के प्रश्न करेंगे, तो चलो शुरू करते हैं। विधानमंडल पहला प्रश्न है आपके, निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। निम्न वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। पहला कथन है आपके, राज्य के विधानमंडल के विशेषाधिकार संघ की संसद के विशेषाधिकार के समान है। तो ये कथन आपके बिल्कुल सही है। ये कह रहा है कि राज्य का विधानमंडल के विशेषाधिकार संघ की संसद के समान है, तो ये कथन बिल्कुल सही है। अगला है, विधानमंडल के प्रत्येक सदन को ऐसे विशेषाधिकारों के भंग के लिए या अवमानना के लिए दंड देने की शक्ति है। तो ये भी कथन आपके बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आपको देखना है, दोनों कथन सही हो जाएंगे, ए और बी दोनों सही। देखिए यहाँ पर सिस्टम है आपके, जिस प्रकार से केंद्र सरकार के अंदर कानून बनाने का कार्य संसद करती है, उसी प्रकार से आपके राज्य में ये कार्य कौन करता है, विधानमंडल। यानी जो शक्तियां संसद को केंद्र में प्राप्त है, वही शक्तियां राज्य के अंदर राज्य विधानमंडल को प्राप्त है। यानी दोनों के अधिकार क्या हो गए, समान हो गए। फिर दूसरा है, विधानमंडल के प्रत्येक सदन को ऐसे विशेषाधिकारों के भंग करने के लिए, अवमानना के लिए दंड देने की शक्ति है। तो यहाँ पर जैसे विधानसभा की कार्रवाई चलती है, उस कार्रवाई के दौरान अगर कोई विधानसभा का सदस्य सदन की अवमानना करता है तो सदन का अध्यक्ष उसे सदन से निष्कासित कर सकता है, कुछ समय के लिए निलंबित कर सकता है। तो ये विशेषाधिकार किसके पास होता है, राज्य विधानमंडल के पास ही होता है। तो ये दोनों कथन आपके सही हो जाएंगे। फिर बढ़ते हैं आगे। अगला है, राजस्थान विधानसभा की किस समिति के सदस्य सदस्यों के द्वारा विधानसभा द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? यानी कौन सी समिति के सदस्यों को विधानसभा द्वारा मनोनीत किया जाता है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि पहला कथन है आपके प्राकलन समिति क, दूसरा है राजकीय उपक्रम समिति, नंबर तीन है कार्य सलाहकार समिति और नंबर पांच चार है जन लेखा समिति। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि प्राकलन समिति क, प्राकलन समिति ख, पहली समिति हो जाएगी प्राकलन समिति क, दूसरी प्राकलन समिति ख, फिर राजकीय उपक्रम समिति और अगली हो जाएगी जन लेखा समिति। ये आपके विधानमंडल की चार वित्तीय समितियां होती है और इनके अध्यक्ष इनके अध्यक्ष व सदस्यों का इनके अध्यक्ष प्लस सदस्यों को सदस्यों को विधानसभा में से ही विधानसभा सदस्यों में से ही विधानसभा सदस्यों में से ही निर्वाचित किया जाता है, निर्वाचित किया जाता है। यानी इन विधानसभा सदस्यों में से ही इन चारों समितियों के अध्यक्ष एवं सदस्यों को निर्वाचित किया जाता है। इनके अलावा विधानमंडल की जितनी भी समितियां हैं उन सब के अंदर मनोनीत करने का अधिकार अध्यक्ष एवं सॉरी अध्यक्ष एवं सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार आपको किसको है? विधानसभा अध्यक्ष को है। किसको है? विधानसभा अध्यक्ष को है। यहाँ पर विधानसभा अध्यक्ष था, विधानसभा अध्यक्ष को। तो यहाँ पर वापस बता देता हूं, संसद की जो सॉरी ये विधानमंडल की जो वित्तीय समितियां होती है चार होती है, उसके अंदर एक तो होती है प्राकलन समिति क, प्राकलन समिति ख, तीसरी हो जाएगी आपकी राजकीय उपक्रम समिति और चौथी हो जाएगी जन लेखा समिति। इन समिति के अध्यक्ष एवं सदस्यों को विधानसभा सदस्य में से ही विधानसभा सदस्य में से ही निर्वाचित किया जाता है। जबकि अन्य जितनी भी विधानमंडल की विधानसभा की समितियां हैं उन सब के अध्यक्ष एवं सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार विधानसभा अध्यक्ष है। तो यहाँ पर कार्य सलाहकार समिति है, इसके अध्यक्ष एवं सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार किसे है? आपके विधानसभा अध्यक्ष को। तो ये कथन आपके सही हो जाएगा। फिर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कितने न्यूनतम सदस्यों के पक्ष में होने पर ही राजस्थान विधानसभा में मंत्री परिषद में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो सकती है? कौन सा प्रस्ताव? अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो सकती है। तो इसमें आपको याद रखना है कि इसके अंदर सिस्टम होता है कि विधानसभा की विधानसभा की कुल सीटों का विधानसभा की कुल सीटों का विधानसभा की कुल सीटों का एक बटा पांच भाग सदस्य एक बटा पांच भाग सदस्य यदि अविश्वास प्रस्ताव पर हस्ताक्षर करके यानी हस्ताक्षर करके विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव मंत्री परिषद के विरुद्ध ला सकते हैं। कितने परसेंट पर? तो कुल विधानसभा की सीटों का एक बटा पांच भाग सदस्य। तो इसका अपन राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में कुल विधानसभा सीटें कितनी है? दो सौ, और इसका आपको एक बटा पांच भाग निकालना है तो कितनी सीटें हो जाएगी आपके? चालीस सीटें।
कितनी सीटें हो जाएगी? चालीस सीटें। तो ये प्रस्ताव आपके कितने सदस्य करके ला सकता है? तो चालीस सदस्यों के हस्ताक्षर से ये प्रस्ताव लाया जा सकता है। यहाँ पर आपको याद रखना है, जब ये अविश्वास प्रस्ताव सदन में पारित हो जाता है, सदन में पारित हो जाता है तो उस दिन से मंत्री परिषद बर्खास्त हो जाएगी, मंत्री परिषद को हटना पड़ेगा। तो इस बात को आपको याद रखना है। विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए कितने सदस्य होने चाहिए? तो एक बटा पांच भाग सदस्य के हस्ताक्षर से लाया जा सकता है। संख्या की बात करें तो राजस्थान में कितनी होगी? ये चालीस होगी। ठीक है, चलो फिर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, संसद में राजस्थान से कितने सदस्य चुने जाते हैं? संसद से राजस्थान में कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो यहां पर आपको याद रखना है, शब्द दिया है संसद, तो संसद में आपके दो सदन आ जाते हैं, एक हो जाएगा लोकसभा और एक हो जाएगा राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि लोकसभा से तो राजस्थान से कितने सदस्य जाते हैं निर्वाचित होकर? पच्चीस सदस्य, जबकि राज्यसभा से कितने जाते हैं राजस्थान से? दस सदस्य। तो यहाँ पर इसने संसद से पूछा है, तो संसद से संसद के ही दोनों सदन है आपके, लोकसभा और राज्यसभा, तो कितने कुल सदस्य कितने हो जाएंगे आपके? पैंतीस सदस्य। कितने सदस्य जाएंगे? पैंतीस सदस्य। ठीक है, चलो फिर बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए, वह सही विकल्प कौन सा है? सही विकल्प का चयन करना है। तो पहला विकल्प है आपके, भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो के उपबंधों के तहत कुछ संवैधानिक संवैधानिक संशोधनों के लिए कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों का अनुसमर्थन अपेक्षित है। तो ये कथन आपके बिल्कुल सही है। संविधान संशोधन की धारा तीन सौ अड़सठ दो के तहत अगर संविधान संशोधन किया जाता है तो विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की सहमति आवश्यक होती है। तो ये कथन आपके बिल्कुल सही है। अगला है, छिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा राज्यों की उपयुक्त श्रेणी में, उपयुक्त श्रेणी नहीं ऊपर वाले की बात कर रहा है, उपयुक्त श्रेणी में दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र और पंडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश के विधान मंडलों को सम्मिलित किया गया है। तो ये कथन आपके बिल्कुल गलत है, ये कथन आपके सही नहीं है। ये आपके राष्ट्रपति के चुनाव में राष्ट्रपति के चुनाव में इनको शामिल किया गया था विधान मंडलों को छिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। तो यहाँ पर कथन कौन सा सही हो जाएगा आपके? केवल एक सही। तो यहाँ पर थोड़ी सी बात आपको ध्यान रखनी है, संविधान में संशोधन की आपसे विधि या पूछे, भाग संविधान के भाग बीस के अंदर अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंदर संविधान संशोधन की विधियों का उल्लेख दिया गया है, यानी संविधान में संशोधन किस प्रकार से किया जा सकता है। तो सामान्य रूप से मैं आपसे पूछे कि संविधान संशोधन की कितनी विधियां हैं, तो आपको बतानिए तीन विधियां। कितनी विधियां हैं? तीन विधियां। एक होती है आपके साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित कर, एक तो होती है आपके साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित कर संसद, साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित कर संसद संविधान में संशोधन कर सकती है। दूसरी विधि है आपके विशेष बहुमत से, विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित करके संविधान में संशोधन किया जा सकता है। और तीसरा होता है आपके विशेष बहुमत, विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की सहमति, आधे राज्यों की सहमति कह दीजिए या आधे राज्यों द्वारा प्रस्ताव को पास करके ही संविधान में संशोधन किया जा सकता है। तो सामान्यतः तो संविधान संशोधन की कितनी विधियां हैं? तीन विधियां हैं। लेकिन आपको याद रखना है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की केवल दो विधियां ही हैं। कितनी विधियां हैं आपके? दो विधियां हैं, और वो होगी आपके विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों की अनुमति। तो ये अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत कितनी विधियां संविधान संशोधन की? दो विधियां, जिसके अंदर पहली हो जाएगी आपके अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एक के तहत, जहां पर आपके सीधा हो जाएगा कि विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित करके संसद, और दूसरी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो में दी गई है, उसके अंदर संसद विशेष बहुमत से तो प्रस्ताव पारित करेगी, फिर बाद में ये विधेयक संविधान संशोधन विधेयक राज्यों के पास सहमति के लिए जाएगा और सभी राज्यों के विधानमंडल में से अगर आधे राज्यों ने उस पर सहमति दे दी है, उसको पारित कर दिया है, तब वो संविधान संशोधन पारित माना जाएगा, अन्यथा वो खारिज हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कौन सी है आपके एक नंबर कथन सही हो जाएगा, और इनको भी थोड़ा सा याद रखना है। और इसमें बता देता हूं मैं आपको, सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत ये प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में या राष्ट्रपति के चुनाव में दिल्ली व पंडुचेरी की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को भी भाग लेने का अधिकार इसमें दिया गया था। तो ये वाला हो जाएगा आपके। फिर बढ़ते हैं आगे। अगला है संविधान के अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर के अनुसार, संविधान के अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर के अनुसार विधानसभा अध्यक्ष होता है। तो पहला कथन है आपके निर्वाचित, दूसरा है मनोनीत, तीसरा है चयनित और नंबर चार है आपके नियुक्त। तो आपको याद रखना है विधानसभा अध्यक्ष आपके चयनित होते हैं। क्या होते हैं? चयनित। और विधानसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का पद, विधानसभा अध्यक्ष व उपाध्यक्ष का पद कौन से अनुच्छेद में है आपके?
उपाध्यक्ष का पद कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर। यहां पर आपको याद रखना है विधानसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष को सत्ता पक्ष में से ही, सत्ता पक्ष के ही किसी सदस्य को बनाया जाता है, सत्ता पक्ष के ही सदस्य को बनाया जाता है और इसी पक्ष में से ही किसी एक व्यक्ति को चयनित करके बनाया जाता है, चयनित करके बनाया जाता है, चूज करके उसको इस पद पर इस पद पर आपके अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया जाता है। नियुक्त नहीं कहेंगे अपन, चयन किया जाता है, चयन किया जाता है। निर्वाचित का मतलब होता है जिस पद के लिए डायरेक्ट चुनाव होकर पद पर व्यक्ति आता है तो उसे अपन निर्वाचित कहते हैं। मनोनीत का मतलब होता है किसी वर्ग में से राज्यपाल या आपके कह सकते हैं राष्ट्रपति किसी को मनोनीत करता है, यानी किसी को नॉमिनेट करता है, नाम निर्देशित करता है मंत्री परिषद की सलाह से, तो उसे अपन मनोनीत या नॉमिनेट कह सकते हैं या नामांकित कह सकते हैं। और नियुक्त के अंदर आपके मुख्यमंत्री या मंत्रियों की नियुक्ति होती है राज्यपाल द्वारा, जबकि केंद्र में प्रधानमंत्री एवं केंद्रीय मंत्री परिषद के मंत्री राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, उनका चुनाव नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको याद रखना विधानसभा अध्यक्ष क्या होता है आपके चयनित होता है और किस पक्ष में से, सत्ता पक्ष में ही होता है, सत्ता पक्ष में से ही बनाया जाता है। फिर बढ़ते हैं आगे। अगला है किसी किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा पांडिचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में सम्मिलित हुए? यानी कौन से संविधान संशोधन द्वारा पांडिचेरी की विधानसभा के सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल हुए? तो ये मैंने अभी बताया था आपके सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली एवं पुडुचेरी की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेने के लिए अधिकार दिया गया। चलो फिर बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है आपके, किस वर्ष में राजस्थान विधानसभा की कुल सदस्य संख्या बढ़कर दो सौ कर दी गई? यानी कौन से वर्ष में विधानसभा की सदस्य संख्या या सीटों की संख्या दो सौ कर दी गई? तो यहां पर आपको याद रखना है उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर, उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर छठी विधानसभा में छठी विधानसभा में छठी विधानसभा में सीटों की संख्या एक सौ चौरासी से बढ़ाकर एक सौ चौरासी से बढ़ाकर कितनी कर दी गई? दो सौ कर दी गई। कितनी कर दी गई? दो सौ कर दी गई। तो पूर्व में कितनी थी आपके एक सौ उन्नीस सौ सतहत्तर से पहले कितनी थी? एक सौ चौरासी, और उन्नीस सौ सतहत्तर में बढ़ाकर कितनी कर दी? दो सौ कर दी। और ये कौन सी विधानसभा में किया गया? तो छठी विधानसभा में ये प्रावधान किया गया। इस बात को आपको याद रखना है। फिर आपको याद रखना है राजस्थान की जो प्रथम विधानसभा थी प्रथम विधानसभा के अंदर आपके विधानसभा की सीटों की संख्या कितनी थी? एक सौ साठ सीटें ही थी। कितनी सीटें थी आपके? एक सौ साठ, जिसके अंदर चुनाव हुए थे और बयासी सीटों पर आपके कांग्रेस विजय हुई थी, कांग्रेस विजयी हुई थी। और सेकंड नंबर पर आपके चौबीस सीटों पर राम राज्य परिषद नंबर दो पर रही थी। तो ये हो जाएगा आपके पहली बार कब? उन्नीस सौ सतहत्तर में छठी विधानसभा में दो सौ सदस्य संख्या की गई। अगला है, राजस्थान के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का शपथ ग्रहण समारोह जयपुर में कहां आयोजित हुआ? तो दो हज़ार अठारह के अंदर दिसंबर के अंदर इनका शपथ ग्रहण समारोह हुआ था आपके अल्बर्ट हॉल के अंदर। कहां पर हुआ था? अल्बर्ट हॉल के अंदर ये सम्मेलन किया गया, यानी शपथ ग्रहण समारोह किया गया था। फिर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है आपके, राजस्थान की पंद्रहवीं विधानसभा में विपक्ष के नेता, पंद्रहवीं विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन है? तो पंद्रहवीं विधानसभा में आपके विपक्ष के नेता है गुलाबचंद कटारिया, गुलाबचंद कटारिया। और विधानसभा में उपनेता प्रतिपक्ष कौन है आपके? राजेंद्र राठौड़, राजेंद्र राठौड़। और आपसे पूछे कि विधानसभा में सदन का नेता कौन है, तो सदन का नेता होगा आपके अशोक गहलोत। यानी विधानसभा में सदन का नेता हमेशा मुख्यमंत्री होता है, सत्ता पक्ष का नेता आपके कौन होगा? मुख्यमंत्री। फिर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में दो हज़ार अठारह में हुए विधानसभा चुनाव में विधानसभा चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी द्वारा द्वारा जीती गई भारतीय जनता पार्टी द्वारा जीती गई सीटों का अंतर कितना है? यानी दो हज़ार अठारह में विधानसभा के चुनाव हुए थे पंद्रहवीं विधानसभा के, तो उसके अंदर कांग्रेस और जनता पार्टी की सीटों में कितना अंतर था भारतीय जनता पार्टी? तो यहां पर आपको याद रखना है एक सौ निन्यानवे सीटों पर चुनाव हुआ था शुरुआत के अंदर, और वहां पर आपके निन्यानवे सीटों पर निन्यानवे सीटों पर विजय प्राप्त की थी आपने कांग्रेस ने, जबकि जबकि तिहत्तर सीटों पर तिहत्तर सीटों पर किस की सीटें आई थी? बीजेपी की। यहां पर आई थी आपके कांग्रेस की कितने सीटें आई थी? निन्यानवे, और तिहत्तर सीटों पर आपके बीजेपी ने जीत दर्ज की। तो दोनों में अंतर कितना हो जाएगा आपके? तो अंतर हो जाएगा आपके छब्बीस सीट। कितनी हो जाएगा अंतर? छब्बीस सीट है। तो दो हज़ार अठारह के चुनाव में दोनों के बीच सीटों का अंतर कितना है आपके? छब्बीस सीट का है। फिर बढ़ते आगे।
अगला है, राजस्थान विधानसभा के लिए प्रथम आम चुनाव में कांग्रेस के बाद जिस राजनीतिक दल को द्वितीय सर्वाधिक स्थान प्राप्त हुआ था। तो यहाँ पर आपको बताना है कि पहली बार जो आम चुनाव हुए थे उसमें कांग्रेस के बाद में दूसरी पार्टी के रूप में सर्वाधिक मत किसको प्राप्त हुए थे। तो यहाँ पर आपको याद रखना है राम राज्य परिषद। दूसरी पार्टी कौन सी थी आपके? राम राज्य परिषद। और इसने प्रथम विधानसभा चुनाव में चौबीस सीटों पर विजय प्राप्त की थी, जबकि आपके कांग्रेस ने कांग्रेस ने कितनी सीटों पर विजय प्राप्त की थी? कांग्रेस ने आपके बयासी सीटों पर विजय प्राप्त की थी। और प्रथम विधानसभा में आपके प्रथम विधानसभा के आम चुनाव आपके हुए थे चार जनवरी को, चार जनवरी उन्नीस सौ बावन से शुरू हुए थे। राजस्थान में प्रथम विधानसभा के आम चुनाव कब शुरू हुए थे? चार जनवरी उन्नीस सौ बावन से। और इस प्रथम विधानसभा के अंदर एक सौ साठ सीटों पर चुनाव हुआ था। कितनी सीटों पर? एक सौ साठ सीटों पर चुनाव हुआ था। इसमें कांग्रेस ने बयासी सीटें हासिल की और द्वितीय पार्टी के रूप में आपके कौन सी थी? राम राज्य परिषद, जिन्होंने चौबीस सीटों पर आपके विजय प्राप्त की थी। चलो फिर बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है आपके, राजस्थान की विधानसभा न राजस्थान की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पास करके vidhan parishad की स्थापना की मांग की है। यदि उसकी स्थापना होती है तो उसमें अधिक से अधिक कितने सदस्यगण हो सकते हैं? तो vidhan parishad के गठन की बात कर रहा है, तो राजस्थान में अगर होती है तो अधिकतम सदस्य कितने हो सकते हैं? तो यहाँ पर आपको याद रखना है विधानसभा की कुल सीटों का एक बटा तीन के बराबर, यानी एक तिहाई सदस्य से ज्यादा नहीं होगी। तो यहाँ पर उत्तर कौन सा हो जाएगा? एक तिहाई। विशेष याद रखना, ये नियम कहता है अनुच्छेद एक सौ अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के तहत, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में राज्य विधानमंडल का उल्लेख है, राज्य विधानमंडल का उल्लेख है। और विधानमंडल आपके राज्यपाल, vidhan parishad और विधानसभा से मिलकर गठित होती है। फिर आगे बात करें अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर के अंदर आपके vidhan parishad के गठन एवं समापन या उत्साधन का उल्लेख मिलता है। vidhan parishad के सर्जन एवं विलोपन का उल्लेख मिलता है अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर के तहत। और vidhan parishad का गठन अगर किसी राज्य में किया जाता है तो सबसे पहले उस राज्य की विधानसभा में उस राज्य की विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया जाता है और फिर वो प्रस्ताव आपके ये विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित किया जाता है। फिर ये प्रस्ताव आपके संसद के अंदर जाता है और अगर संसद उसको साधारण बहुमत से पारित कर दे तो उस राज्य में vidhan parishad का गठन हो सकता है और अगर पहले से है तो उसकी समाप्ति भी कर सकती है। तो यहाँ पर आपको vidhan parishad के गठन का अधिकार आपके संसद को है, लेकिन गठन के लिए प्रस्ताव सर्वप्रथम कहाँ लाया जाएगा? तो संबंधित राज्य की विधानसभा के अंदर ये प्रस्ताव लाया जाएगा और संबंधित राज्य की विधानसभा उसे दो तिहाई बहुमत से यानी विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित करके आगे संसद की स्वीकृति के लिए भेजे तो ही उस राज्य में vidhan parishad का गठन हो सकता है। और यहाँ पर ये नियम निश्चित तौर पर लिखा हुआ है कि अगर किसी राज्य में vidhan parishad का गठन किया जाता है, vidhan parishad का गठन किया जाता है तो उस राज्य की उस राज्य की विधानसभा सीटों का विधानसभा की कुल सीटों का कुल सीटों का एक बटा तीन भाग से अधिक नहीं होगी, एक बटा तीन भाग से अधिक नहीं होगी, यानी एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, कम हो सकती है लेकिन अधिक नहीं होगी। तो राजस्थान में अगर गठित होती है तो आपके कुल सीटें कितनी है? दो सौ, और इसका अपन एक तिहाई निकालते हैं तो आपके आएगा छियासठ पॉइंट छियासठ। तो यहाँ पर अगर अपन सड़सठ ले लेते हैं तो ये तो इस नियम का अवहेलना हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगा। तो अधिकतम अपन कितना मान सकते हैं, कितनी सीटें हो सकती है? छियासठ सीट अगर राजस्थान में vidhan parishad गठित होती है तो अधिकतम संख्या कितनी होगी? छियासठ। और ऐसा एक प्रस्ताव राजस्थान की विधानसभा ने दो हज़ार दो दो हज़ार बारह में अशोक गहलोत सरकार के समय पास करके भेजा था, लेकिन संसद की अभी तक अनुमति नहीं मिली, इसीलिए ये vidhan parishad राजस्थान में अभी तक अस्तित्व में नहीं आई है। चलो फिर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है आपके, राजस्थान को लोकसभा में कितने स्थान प्राप्त है? राजस्थान को लोकसभा में कितने स्थान प्राप्त है, यानी लोकसभा की कितनी सीटें हैं राजस्थान से? तो राजस्थान से कितनी सीटें हैं आपके? पच्चीस सीटें हैं लोकसभा के अंदर, जबकि राज्यसभा में कितनी है आपके? लोकसभा में हो जाएगी पच्चीस और राज्यसभा में कितनी है आपके? दस। और यहाँ पर लोकसभा में आपको याद रखना है पच्चीस सीटों में से पच्चीस सीटों में से एस सी वर्ग के लिए आपके आरक्षित सीटें कितनी है? चार है, जबकि एस टी वर्ग के लिए आरक्षित सीटें कितनी है? तीन है। और कुल मिलाकर राजस्थान में आरक्षित सीटें लोकसभा में कितनी है? सात सीटें आरक्षित है। तो इस बात को भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। चलो फिर बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है, वर्तमान राजस्थान राज्य विधानसभा में कितने सदस्य मनोनीत है? कितने सदस्य मनोनीत है? तो यहां पर आपको याद रखना है राजस्थान विधानसभा में एक भी सदस्य मनोनीत नहीं किया जाता है, सभी के सभी सदस्य निर्वाचित होते हैं, सभी के सभी सदस्य निर्वाचित होते हैं। ये प्रावधान आपके राज्यपाल पर निर्भर करता है, यानी जिस राज्य में एंग्लो इंडियन जनसंख्या है और उसका उचित प्रतिनिधित्व आम चुनाव में नहीं मिला है तो ऐसे राज्य ऐसे राज्य में राज्यपाल एक सदस्य विधानसभा में मनोनीत कर सकता है एंग्लो इंडियन में से। लेकिन राजस्थान में कोई भी ऐसी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व नहीं है, इसलिए राजस्थान में मनोनीत सदस्य एक भी नहीं है। जबकि आपको याद रखना है अनुच्छेद तीन सौ इकतीस के तहत अनुच्छेद तीन सौ इकतीस के तहत लोकसभा में लोकसभा में सीटें आरक्षित, अनुच्छेद तीन सौ इकतीस के तहत लोकसभा में आपके लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन सदस्य दो एंग्लो इंडियन सदस्यों को राष्ट्रपति को मनोनीत करने का अधिकार है। और अनुच्छेद अस्सी अनुच्छेद अस्सी तीन के तहत राज्यसभा में राज्यसभा में बारह सदस्यों को बारह सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार आपके राष्ट्रपति को है। तो राज्यपाल को राजस्थान में यहाँ पर अधिकार नहीं है। फिर बढ़ते आगे, अगला है विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत के कारण राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? यानी अस्पष्ट बहुमत के कारण राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? तो ये आपके पहली बार जब राष्ट्रपति शासन लगा था आपके उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर राजस्थान के अंदर, तो उस समय ही अस्पष्ट बहुमत के कारण मोहनलाल सुखाड़िया को आपको मोहनलाल सुखाड़िया के समय पहली बार लगा था। और उसका कारण क्या था आपके विधानसभा में अस्पष्ट बहुमत के कारण ही पहली बार राजस्थान में राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सड़सठ में लगा था। अब तक चार बार लग चुका है और पहला सड़सठ, दूसरा उन्नीस सौ सतहत्तर, फिर उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ बानवे। और यहाँ पर याद रखना पहली बार जब लगा था उस समय आपके सी एम थे मोहनलाल सुखाड़िया, मोहनलाल सुखाड़िया। और उस समय आपके राज्यपाल थे, राज्यपाल कौन थे? तो राज्यपाल थे आपके डॉक्टर संपूर्णानंद, डॉक्टर संपूर्णानंद थे। चलो फिर बढ़ते हैं आगे। अगला है आपके निम्नांकित में से कौन राजस्थान विधानसभा के प्रथम गैर कांग्रेसी अध्यक्ष थे? निम्नांकित में से कौन राजस्थान विधानसभा के प्रथम गैर कांग्रेसी गैर कांग्रेसी अध्यक्ष थे? तो यहाँ पर अपन बात करें तो प्रथम गैर कांग्रेसी अध्यक्ष थे आपके लक्ष्मण सिंह। और यहाँ पर आपको याद रखना है राजस्थान विधानसभा में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर। कब बनी थी? उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर जनता पार्टी की सरकार बनी थी। किस पार्टी की बनी थी? जनता पार्टी की सरकार बनी थी। और उसके सी एम बने थे आपके भैरव सिंह शेखावत। कौन बने थे? भैरव सिंह शेखावत सी एम बने थे। तो आपको पता है कि विधानसभा में हमेशा ही प्रतिपक्ष यानी विधानसभा का अध्यक्ष हमेशा ही सत्ता पक्ष में से ही किसी एक विधानसभा सदस्य को बनाया जाता है। तो यहाँ पर इस इन्होंने कहा गैर कांग्रेसी अध्यक्ष विधानसभा में कौन बने, तो इस समय आपके अध्यक्ष बने थे लक्ष्मण सिंह। कौन बने थे अध्यक्ष? लक्ष्मण सिंह बने थे। और पहली बार आपके गैर कांग्रेसी विधानसभा अध्यक्ष कौन बने थे? लक्ष्मण सिंह। फिर बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है आपके, किस विधानसभा चुनाव में राजस्थान विधानसभा की सदस्य संख्या एक सौ चौरासी से बढ़ाकर दो सौ कर दी गई? यानी कौन सी विधानसभा के अंदर? तो राजस्थान में अब तक पंद्रह, अब वर्तमान में पंद्रहवीं विधानसभा का कार्यकाल चल रहा है। तो इससे पहले की अपन बात करें तो कब पहली बार सीटें एक सौ चौरासी से बढ़कर दो सौ कर दी गई? तो यहाँ पर आपको रखना है छठी विधानसभा में। और छठी विधानसभा में उन्नीस सौ सतहत्तर में एक सौ चौरासी से बढ़ाकर सीटें कितनी कर दी गई? दो सौ कर दी गई। और इसी छठी विधानसभा में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी भैरव सिंह शेखावत के नेतृत्व में उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर जनता पार्टी की सरकार। फिर बढ़ते आगे, अगला प्रश्न है, राज्य विधानसभा के बारे में अधोलिखित पर विचार कीजिए, कौन सा सही है? राज्य विधानसभा के बारे में कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन है आपके, इसका कार्यकाल पांच वर्ष होता है। सामान्यतः इसका कार्यकाल पांच वर्ष होता है, ये कथन आपके सही हो जाएगा। अगला है, इसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है। इसकी अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है, ये कथन आपके बिल्कुल गलत है, क्योंकि इसकी अध्यक्षता कौन करता है? विधानसभा अध्यक्ष करता है। विधानसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करता है, मुख्यमंत्री अध्यक्षता नहीं करता है। अगला है, इसका जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है। यानी विधानसभा के अंदर सदस्यों का चुनाव आपके डायरेक्ट जनता चुनाव या वोट देकर करती है, तो ये भी कथन आपके बिल्कुल सही है। अगला है, राज्यपाल को इसके विघटन का अधिकार है। राज्यपाल को इसे विघटन का अधिकार प्राप्त है, तो ये भी कथन आपके बिल्कुल सही है। राज्यपाल विधानसभा को समय से पूर्व भंग कर सकता है, विघटित करता है, तो ये आपके याद रखना किसकी सलाह से करता है, तो राज्य मंत्री परिषद की सलाह से ये कार्य करता है। राज्य मंत्री परिषद की सलाह से ये कार्य करता है, तो ये भी कथन आपके सही है, क्योंकि विघटन का अधिकार है किसको? राज्यपाल को। तो यहाँ पर आपके कथन सही हो जाएगा एक, तीन और चार, एक, तीन और चार, ये वाला कथन आपके सही हो जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा याद रखना है, विधानसभा का कार्यकाल होता है आपके, विधानसभा का कार्यकाल स्पष्ट रूप से आपसे पूछे तो प्रथम बैठक से प्रथम बैठक से पांच वर्ष तक, प्रथम बैठक से पांच वर्ष तक इसका सामान्य कार्यकाल होता है। लेकिन विधानसभा समय से पूर्व भी भंग की जा सकती है। विपक्ष अगर अविश्वास प्रस्ताव लाकर उसको पारित कर दे तो भी विधानसभा समय से पूर्व भंग हो सकती है। और अगर मंत्री परिषद अगर मंत्री परिषद की सिफारिश के आधार पर भी राज्यपाल विधानसभा को भंग कर सकता है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, राजस्थान की प्रस्तावित vidhan parishad की अनुमत सदस्य अनुमत कुल सदस्य संख्या अनुमत कुल सदस्य संख्या हो सकती है, यानी कितनी सदस्य संख्या हो सकती है अगर vidhan parishad गठित होती है। तो यहां पर आपको याद रखना है कितने होंगे आपके छियासठ सदस्य, क्योंकि अभी मैंने बताया था आपको विधानसभा की कुल सीटों का विधानसभा की कुल सीटों का एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, एक तिहाई से अधिक नहीं होगी। तो राजस्थान विधानसभा की दो सौ सीटों का अपन एक तिहाई निकालते हैं तो अधिकतम आपके कितना आएगा, छियासठ सीटें, यानी छियासठ सदस्य अगर vidhan parishad राजस्थान में गठित होती है तो इतने सदस्य आपके निर्वाचित होंगे या नियुक्त होंगे। तो यहाँ पर आपको याद रखना है vidhan parishad की vidhan parishad का गठन का उल्लेख आपके अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर के अंदर है। vidhan parishad के गठन एवं उत्साधन यानी समाप्ति का उल्लेख कहां पर है, अनुच्छेद एक सौ उनसत्तर। और अनुच्छेद एक सौ सत्तर में आपके विधानसभा की संरचना विधानसभा की संरचना और अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में है आपके vidhan parishad की संरचना vidhan parishad की संरचना। और अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में है आपके राज्य विधानमंडल का उल्लेख, राज्य विधानमंडल का उल्लेख। तो ये आपको याद रखना है। फिर एक बात ये भी याद रखना है, राज्य विधानमंडल का आपके अनिवार्य सदन होता है विधानसभा, जबकि वैकल्पिक सदन होता है आपके vidhan parishad. तो इस बात को आपको याद रखना है। तो ये आपके कुछ पूर्व एग्जाम के प्रश्न थे, इन्हीं को आपको आधार मानकर कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इन्हीं के आधार पर आपको तैयारी रखनी है। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।